Hello friend, welcome to my channel. इस डिज़ाइन को तैयार करने के लिए फ्रेंड हमें ऐसे डिज़ाइन की कटिंग करनी है। डिज़ाइन की लंबाई अंदर की साइड से साढ़े दस इंच है और चौड़ाई साढ़े तीन इंच है। हमें डेढ़ इंच की लंबाई नापकर यहाँ से तिरछी में ऐसे कट कर लेना है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी बाकरम को ऐसे कट करके कपड़े पे इस्त्री की सहायता से चिपका देना है। जिस शेप में हमने बाकरम की कटिंग की है, बिल्कुल उसी शेप में हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई चलाकर इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। इस डिज़ाइन को आप sleeves में भी बना सकते हैं और trouser में भी बना सकते हैं। अब आपको trouser का या sleeves का कपड़ा लेना है, उसे ओपन करते हुए हमें डिज़ाइन को यहाँ पर ऐसे लगा देना है। ये देखिए, डिज़ाइन को ऐसे लगाकर इसके बीच में हम सीधी सिलाई चला देंगे। यहाँ पे हमें सिलाई को स्टॉप करते हुए धागे को कट कर लेना है। अब हमें डिज़ाइन के ऊपर यहाँ से सिलाई चलानी है। जिस शेप में हमने इसकी कटिंग की है, बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए यहाँ से धागे को कट करेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो रोज़ाना एक नई डिज़ाइन देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लिया है। डिज़ाइन को प्रॉपर शेप में फोल्ड करने के लिए हम इसके कोने की साइड में हल्का सा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। याद रहे, आपका सिलाई कट नहीं होना चाहिए। अब हम इसे फोल्ड करके सीधा करेंगे। तो ये देखिए, अच्छे से हमें ऐसे बाकरम को फोल्ड कर लेना है। इसे ऐसे फोल्ड करने के बाद परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम इस्त्री कर लेंगे। इस्त्री करने पे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड, अब हमें हाफ गोल शेप में ऐसे डिज़ाइन की कटिंग कर लेनी है। इसकी लंबाई हमने एक इंच छः पॉइंट ली है और चौड़ाई हमने ढाई इंच ली है। हाफ गोल शेप में ऐसे बाकरम को कट करके कपड़े पे लगाकर हमें ऐसे सिलाई कर लेनी है। इस तरीके से आप भी इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। सिलाई चलाने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और किनारे की साइड से हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। सिलाई के एकदम बगल में हम एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। अब हमें इसे फोल्ड करके सीधा कर लेना है। सेम साइज का फ्रेंड हमें ऐसी छः डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए, हमने छः डिज़ाइन बनाकर तैयार कर ली है। अब हमें दो इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेना है। कपड़े को हमें दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चलाते हुए हमें चौड़ी पट्टी की डोरी तैयार कर लेनी है। इस तरीके से आप चौड़ी पट्टी वाली डोरी इजीली तैयार कर सकते हैं। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और इस चौड़ी पट्टी की हमें कटिंग करनी है, तो उसके लिए हम साढ़े पाँच इंच की लंबाई नापेंगे और यहाँ से कट कर लेंगे साढ़े पाँच इंच की लंबाई पर।
सेम साइज़ का फ्रेंड हमें ऐसी ढेर सारी चौड़ी पट्टी की कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए हमने सेम साइज़ का ढेर सारी चौड़ी पट्टी की कटिंग कर ली है। अब हम एक लंबा सा चौड़ा सा कागज़ लेंगे। कागज़ की लंबाई हमने 10 इंच ली है और इसकी चौड़ाई हमने 5 इंच ली है। लंबाई और चौड़ाई नापने के बाद अब हमें कागज़ के ऊपर चौड़ी पट्टी को ऐसे लगाना है। ये देखिए थोड़ी थोड़ी दूरी पे हमें सारे चौड़ी पट्टी को कागज़ के ऊपर ऐसे लगा लेना है और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। चौड़ी पट्टी के एक साइड में सिलाई चलाने के बाद सेम स्टेप को फॉलो करते हुए हम दूसरे साइड में भी सिलाई चलाकर इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। अब हमें कागज़ को उल्टा करते हुए किनारे की साइड से सारे एक्स्ट्रा चौड़ी पट्टी को ऐसे कट कर लेना है। एक्स्ट्रा चौड़ी पट्टी को कट करने के बाद अब हमें डोरी लेना है डिजाइन को तैयार करने के लिए। हमने दो लंबे से डोरी लिए हैं। अगर आपको डोरी बनाने नहीं आता है तो इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। डोरी को हमें यहाँ पर ऐसे लगाकर सिलाई चला लेनी है। सिलाई चलाने के बाद अब हम डोरी को दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करके डिजाइन बनाएँगे। तो ये देखिए हमें ऐसे फोल्ड करना है डोरी को। दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करते हुए हम इसके बीच में सीधी सिलाई चला लेंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद हमें डोरी को कट करना है। डोरी की लंबाई आप अपने हिसाब से नाप कर कट कर सकते हैं। अब हमें डोरी में फुलैना लगाना है तो एक छोटा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े के कोने की साइड में डोरी को ऐसे लगाकर कपड़े को फोल्ड करके हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। कपड़े को सीधा करते हुए यहाँ से हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। बिल्कुल इसी तरीके से दूसरे वाले डोरी में भी हम फुलैना लगाकर तैयार कर लेंगे। इस तरीके से आप डोरी में इजीली फुलैना लगा सकते हैं। डोरी की इस पैटर्न को तैयार करने के बाद अब जो हमने हाफ गोल्ड शेप का ये डिजाइन बनाया था, इसे हमें यहाँ किनारे की साइड में लगाना है। एक साइड में हमें ऐसी तीन डिजाइन लगानी है। डिजाइन को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए एक साइड की लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड डोरी के दूसरे साइड में भी हम डिजाइन को ऐसे लगाकर इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए हमारे दोनों साइड की लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें इस डिजाइन को पहले वाले डिजाइन में ऐसे ज्वाइंट करना है। ये देखिए दोनों डिजाइन को ऐसे ज्वाइंट करते हुए इसे परफेक्ट शेप में बैठाना है।
और इसके ऊपर हमें सिलाई चला लेनी है। सिलाई की स्टार्टिंग हम यहाँ से करेंगे। ये देखिए, ऐसे हमें सिलाई की स्टार्टिंग करनी है जिससे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठेगा। जिस शेप में डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है। हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम डिज़ाइन को उल्टा करेंगे और यहाँ से हम फ्रेंड कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए, ऐसे हमें कपड़े को फोल्ड कर लेना है और एक बराबर में हम यहाँ से सीधी सिलाई चला लेंगे। यहाँ पर हमें कपड़े को इस साइड में ऐसे घुमा देना है। यहाँ से सिलाई चलाते हुए हम धागे को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से फ्रेंड हमें इस साइड में भी कपड़े को फोल्ड कर लेना है। यहाँ पर हम सिलाई चलाएंगे पहले, फिर यहाँ से कपड़े को ऐसे घुमा लेंगे। यहाँ से हम सीधी सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आप अपने कपड़े में इजीली फिनिशिंग ला सकते हैं और आपका डिज़ाइन परफेक्ट शेप में तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, हमने इस डिज़ाइन को तैयार कर लिया है। डिज़ाइन को तैयार करने के बाद सुई धागा की मदद से हम डिज़ाइन में मोती को ऐसे लगा देंगे। मोती को लगाने के बाद हमें डिज़ाइन के पीछे की साइड से कागज़ को निकाल लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड, कागज़ को ऐसे हमें निकाल लेना है। कागज़ को निकालने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा। तो फ्रेंड, आपको हमारी ये डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.